भाग दो, सफलता की ऊंचाइयों पर पहुँचे संगठनों की आदतें। Audio book by millionaire minds. अध्याय चार, मूल आदतें या पॉल ओनेल की यशोगाथा। कौन सी आदतें सर्वाधिक महत्व रखती हैं? अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी की बात है। मैनहट्टन के एक आलीशान होटल के बॉलरूम में वॉल स्ट्रीट के प्रमुख निवेशकों और शेयर विश्लेषकों का एक समूह एकत्रित हुआ। वे वहाँ एल्यूमीनियम कंपनी ऑफ अमेरिका, जिसे एल्कोआ के नाम से भी जाना जाता है, के नए सीईओ से मिलने आए थे। इस कंपनी ने पिछले सौ साल में हर्शेस किसेस चॉकलेट के रैपर और कोका कोला की धातु से बनी कैन से लेकर उपग्रहों के निर्माण के इस्तेमाल होने वाले बोल्ट्स तक अनगणित चीज़ों का निर्माण किया था। एल्कोआ के संस्थापक ने एक शताब्दी पहले एल्यूमीनियम को पिघलने की प्रक्रिया का आविष्कार किया था और तभी से यह कंपनी विश्व की सबसे बड़ी कंपनियों में गिनी जाने लगी। इस सभा में बैठे श्रोताओं में से कई एल्कोआ में लाखों डॉलर निवेश कर चुके थे और उनसे भारी मुनाफा कमा रहे थे, लेकिन पिछले एक वर्ष से निवेशकों की ओर से कई तरीके की शिकायतें आ रही थी। एल्कोआ के प्रबंधन में गलतियाँ होने लगी थी। कंपनी का विस्तार करने के लिए नए किस्म की वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा था, जो एक गलत कदम साबित हुआ। इसके कारण एल्कोआ ने अपने अनेकों ग्राहक खोए और मुनाफा भी कम होकर प्रतिस्पर्धी कंपनियों के पास जाने लगा। इसलिए जब एल्कोआ के मैनेजिंग बोर्ड ने नए सीईओ का चुनाव की घोषणा की तो हर किसी ने राहत की सांस ली। पर इस राहत को बेचैनी में बदलने में ज़्यादा समय नहीं लगा, क्योंकि नए सीईओ थे पॉल ओनेल। वे एक पूर्व सरकारी अधिकारी थे। वॉल स्ट्रीट के अधिकतर अधिकतर लोग उनसे अनजान थे। इसलिए एल्कोआ ने मैनहट्टन के बॉलरूम में जब यह सभा रखी तो हर प्रमुख निवेशक चाहता था कि उसे भी इस सभा में आमंत्रित किया जाए। धारीदार स्लेटी रंग के सूट के साथ लाल टाई पहने इक्यावन वर्षीय ओनेल दोपहर करीब बारह बजे मंच पर आए। उनके बाल सफ़ेद एवं मुद्रा स्थिर थे। उन्होंने उत्साह से आगे आकर सबकी ओर देखा और मुस्कुराए। ओनेल के आदर्श सीईओ की तरह ही गौरवशाली, सख्त और आत्मविश्वास से भरे नजर आ रहे थे। फिर उन्होंने बोलना शुरू किया, मैं यहाँ आपसे कर्मचारियों की सुरक्षा के विषय पर बात करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, हर साल एल्कोआ के अनेक कर्मचारी काम के दौरान होने वाली दुर्घटनाओं में चोटिल हो जाते हैं, जिसके कारण वे अगले एक दो दिन तक काम पर नहीं आते। हमारे कर्मचारी 1500 डिग्री तापमान की धातुओं और ऐसी मशीनों के साथ काम करते हैं जिसमें जरा सी गलती से इंसान का हाथ कट सकता है। इसके बावजूद हमारा कर्मचारी सुरक्षा रिकॉर्ड अमेरिका की सामान्य श्रमिक संख्या से कहीं बेहतर है।
लेकिन इतना काफ़ी नहीं है। मैं एल्कोआ को अमेरिका की सबसे सुरक्षित कंपनी बनाना चाहता हूँ। मेरा लक्ष्य है कि कर्मचारियों के साथ होने वाली आकस्मिक दुर्घटनाओं की संख्या घटकर शून्य हो जाए। सभा में बैठे हर इंसान पॉल ओनेल की बातें सुनकर हैरान थे। आमतौर पर इस प्रकार की सभाओं में सब कुछ पहले से तय होता था। अब तक हर नया सीईओ अपने परिचय से सभा को शुरुआत करता था और आमतौर पर मंच पर खड़े होकर कुछ इस तरह के मजाक करता था कि कैसे उसने हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में अपना सारा समय बिस्तर पर पड़े रहकर गुजारा था। वह मुनाफा बढ़ाने और मूल्य घटाने का वचन देता था और इसके बाद टैक्स और व्यापार नियमन के विषयों को इस तरह कुरेदा जाता था मानो वह स्वयं न्यायालय में तलाक दिलाने वाले वकील रह चुके हों और इस हर विषय में जुड़ी बातों को कुरेदने का अनुभव हो। आखिरकार उसका भाषण तालमेल, नए योजना और सहस्पर्धा जैसे दमदार पर रटे रटाए शब्दों के साथ समाप्त हो जाता था। इस तरह हर कोई उस सभा से इस आश्वासन के साथ वापस काम पर लौटता था कि पूंजीवाद अब भी सुरक्षित है। पर ओनेल ने तो मुनाफे की बात की, न टैक्स की। उन्होंने इस विषय पर कुछ नहीं कहा कि बाजार को ध्यान में रखते हुए कैसी कार्यप्रणाली बनाई जाए जिससे कंपनी को सफलता हासिल हो। इसके विपरीत ओनेल ने कर्मचारियों की सुरक्षा से जुड़ी बातें की। उनकी ये बातें सुनकर सभा के सभा के श्रोताओं को लगने लगा कि ये ऐसा ना हो कि ओनेल नियमों को लेकर बेहद सख्त निकले या फिर इसमें भी बुरा कहीं वे लोकतांत्रिक ढंग से काम करने में विश्वास ना रखते हों। उनका यह डर संभावना में तब्दील हो रहा था। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को इस कमरे के सुरक्षा निकास दरवाजों की स्थिति में दिखाना चाहता हूँ। ऐसा कहते हुए ओनेल ने बॉलरूम के पीछे की ओर इशारा किया। वहाँ पीछे की ओर कुछ दरवाजे हैं। आग लगने जैसे किसी आपातकालीन स्थिति में आप शांतिपूर्वक उन दरवाजों से बाहर निकल सकते हैं और सीढ़ियों द्वारा लॉबी में पहुंचकर सुरक्षित रूप से इस इमारत से बाहर निकल सकते हैं। यह सब सुनकर उस विशाल कमरे में सन्नाटा छा गया। अगर कोई आवाज़ बची थी तो केवल खिड़कियों से आ रही ट्रैफिक की आवाज़। सुरक्षा, आपातकालीन निकास के दरवाजे, क्या मजाक है? श्रोताओं के बीच बैठे एक निवेशक के मन में यही सवाल उठे। वह जानता था कि साठ के दशक में ओनेल वॉशिंगटन डीसी में रहते थे। कहीं यह व्यक्ति नशा तो नहीं करता? उसे शंका होने लगी।
अंततः किसी ने हाथ उठाकर एयरोप्स डिवीज़न की इन्वेंट्रीज के बारे में पूछा। एक अन्य व्यक्ति ने कंपनी की पूंजी अनुपात, कैपिटल रेशो के बारे में बात की। मुझे लगता है कि आप मेरी बात समझ नहीं पाए, ओनेल ने कहा। यदि आप एल्कोआ के कामकाज का तरीका जानना चाहते हैं तो आपको हमारे कार्यस्थल से संबंधित सुरक्षा के आंकड़ों पर नज़र डालनी चाहिए। अन्य चीफ ऑफिसर्स की तरह बेतुकी बातें करने या प्रोत्साहन देने भर से आकस्मिक दुर्घटनाओं की संख्या कम नहीं हो सकती। अब हर कोई यह निश्चय कर लेगा कि उसे स्वयं को बेहतरीन बनाने की आदत डालनी है तो ऐसी दुर्घटनाओं की संख्या स्वतः ही कम होने लगेगी। हमारी सुरक्षा आंकड़े हमारे विकास के सूचक हैं। इन आंकड़ों से हम यह जान सकते हैं कि हमारे संगठन की आदतों में परिवर्तन हुआ है या नहीं। आगे से हमें इस कसौटी पर परखा जाना चाहिए। व्याख्यान समाप्त हुआ। कमरे से बाहर निकले के लिए कमरे से बाहर निकलने के लिए निवेशकों में अफरा तफरी मच गई। एक निवेशक भागता हुआ लॉबी में पहुँचा और वहाँ रखे फ़ोन से उसने अपने दस बड़े ग्राहकों को फ़ोन किया। उस निवेशक ने अपना अनुभव बताते हुए कहा, मैंने अपने सारे ग्राहकों को फ़ोन लगाकर एक ही बात कही कि बाकी निवेशक अपने ग्राहकों को कंपनी के शेयर बेचने की सलाह दे। उसे पहले ही आप अपने शेयर नहीं बेच दीजिए। बोर्ड ने कंपनी की बागडोर एक सनकी हिप्पी के हाथों में सौंप दी है, जो कंपनी को सत्यानाश करने वाला है। उसने आगे कहा, मुझे बाद में समझ आया कि मैंने अपने पूरे कार्यकाल में अपने ग्राहकों को इससे बुरी सलाह कभी नहीं दी। ओनेल ने व्याख्यान को एक वर्ष भी नहीं हुआ था और एल्कोआ के मुनाफे के मामले में नई कीर्तिमान स्थापित कर दिए। ओनेल 2000 में सेवानिवृत्त हुए। तब तक कंपनी की वार्षिक आय पहले के मुकाबले पाँच गुना ज़्यादा बढ़ गई थी। कंपनी के बाज़ार में पूंजीकरण में भी 27 अरब डॉलर की बढ़ोतरी हुई थी। ओनेल के सीईओ बनने के बाद जिन लोगों ने एल्कोआ में लाखों डॉलर निवेश किए थे, उन्हें ओनेल के कार्यकाल में बहुत लाभ हुआ। यहाँ तक कि ओनेल के सेवानिवृत्त होने के तक निवेशकों का शेयर मूल्य भी पाँच गुना बढ़ गया था। ओनेल के कार्यकाल में कंपनी का खूब विकास हुआ। एल्कोआ की गणना अब दुनिया की सबसे सुरक्षित कंपनियों में होने लगी। ओनेल के आगमन से पूर्व एल्कोआ के हर कारखाने में हर सप्ताह कम से कम एक दुर्घटना ज़रूर होती थी, पर ओनेल की सुरक्षा योजनाओं के लागू होने के बाद कई सालों तक किसी भी कर्मचारी के साथ कोई आकस्मिक दुर्घटना नहीं घटी। अमेरिका औसत दर के मुकाबले एल्कोआ की कर्मचारी दुर्घटना पर बीस एक थी। ना तो ओनेल सबसे बड़ी, नीरस और सर्वाधिक संकटपूर्ण कंपनी के मुनाफे और सुरक्षा के नए कीर्तिमान स्थापित करने वाली कंपनी से कैसे तब्दील किया?
इस सवाल का जवाब आसान है। उन्होंने आदत पर निशाना साधकर पूरे संगठन में परिवर्तन की लहर पैदा कर दी। ओनेल बताते हैं, मैं जानता था कि मुझे एल्कोआ की पूरी तरह परिवर्तित करना होगा, पर आप लोगों को बदलने का आदेश नहीं दे सकते। हमारा दिमाग आदेश ग्रहण नहीं कर सकता। इसलिए मैंने शुरुआत में सिर्फ एक पहलू पर ध्यान केंद्रित करने का निर्णय लिया, क्योंकि मैं जानता था कि यदि मैं इस एक पहलू पर संबंधित आदतों को परिवर्तित कर पाया तो यह परिवर्तन पूरी कंपनी में लाया जा सकता है। ओनेल को विश्वास था कि कुछ आदतों को बदलने से ऐसी शक्ति उत्पन्न होगी जिनसे परिवर्तन की एक श्रृंखला शुरू की जा सकती है, जिसकी मदद से पूरे संगठन की आदतें बदली जा सकती हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कुछ आदतें पुनर्निर्माण के मामले में अधिक महत्वपूर्ण होती हैं, फिर वह पुनर्निर्माण व्यापार का हो या जीवन का। इन आदतों को मूल आदतें कहा जाता है। ऐसी आदतें इंसान के जीवन के अनेक पहलुओं पर अपना प्रभाव डालती हैं, जैसे काम, भोजन, खेल, खर्च और संवाद आदि। मूल आदतें इंसान को अंदर से एक ऐसी प्रक्रिया शुरू करती हैं जिसके समय, जिससे समय के साथ सब कुछ परिवर्तित हो जाता है। मूल आदतें सफल हों, इसके लिए यह ज़रूरी नहीं है कि हर छोटी से छोटी चीज़ भी सही हो। इसकी सफलता कुछ मुख्य परिमार्तों को समझने में और उन्हें शक्तिशाली उत्तेजकों में परिवर्तित करने पर निर्भर होती है। इस पुस्तक के पहले भाग में आपने आदत की कार्यप्रणाली, नई आदतों का निर्माण और परिवर्तन जैसे विषयों को समझा, पर एक प्रमुख आदत की शुरुआत किस बिंदु से होनी चाहिए? इसका जवाब मूल आदतों को समझने से ही मिलता है। जिन आदतों में परिवर्तन होने में ROUTINE और पैटर्न में परिवर्तन आता है, ऐसी आदतों को विशेष महत्व होता है। माइकल फेल्प्स ओलंपिक विजेता कैसे बने? कॉलेज और स्कूल में कुछ छात्र अपने समकक्ष बाकी छात्रों से बेहतर क्यों होते हैं? इस तरह के सवालों के जवाब मूल आदत को जाने बिना विस्तार में नहीं समझाए जा सकते। मूल आदत से यह पता चलता है कि कैसे कुछ लोग सालों कोशिश करके अचानक 18-20 सालों में 18-20 किलो वजन कैसे घटा लेते हैं, या काम में व्यस्त करने रहने और इच्छा प्रदर्शन करने के साथ साथ कुछ लोग हर रात का खाना परिवार के साथ खाने का समय कैसे निकाल लेते हैं। मूल आदतों को समझने का से यह पता लगता है कि कैसे एल्कोआ दुनिया की सबसे सुरक्षित कंपनी बनी और कैसे कंपनी के स्टॉक्स डो जोन्स की सूची में सबसे बढ़िया प्रदर्शन करने वाले स्टॉक्स बने।
शुरुआत में जब ओनेल के सामने एल्कोआ की सीईओ बनने का प्रस्ताव रखा गया तो वे बहुत उत्साहित नहीं थे। इस पद को स्वीकार करने को लेकर वह दुविधा में थे। वे अपने जीवन में काफ़ी पैसा कमा चुके थे। वे कनेक्टिकट के निवासी थे और उनकी पत्नी को वहीं रहना पसंद था, जबकि एल्कोआ को मुख्यालय पिट्सबर्ग में स्थित था और को और उनकी पत्नी को वहाँ रहना पसंद नहीं था। ओनेल को इस शहर के बारे में ज़्यादा जानकारी भी नहीं थी, इसलिए उन्होंने आखिरी निर्णय लेने के लिए एक सूची बनाई। इस सूची में उन्होंने ऐसी बातें लिखी जिनसे यह साफ हो सके कि सीईओ को पद को स्वीकार करना चाहिए या नहीं, पर उनकी सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण प्रथा प्राथमिकताएँ क्या होंगी। सूची बनाकर चीज़ों को समझने की इस पद्धति पर ओनेल बहुत विश्वास करते थे। अपना पूरा जीवन उन्होंने ऐसी सूचियाँ बनाकर ही सुनियोजित किया था। ओनेल ने अपने कॉलेज की पढ़ाई फेरोसना राज्य में पूरी की थी। उन्होंने तीन साल में अपना कोर्स पूरा किया और इस दौरान वे पढ़ाई के अलावा सप्ताह में तीन घंटे काम भी करते थे। उस दौरान उन्होंने उन सभी चीज़ों की सूची बनाई जो वे अपने जीवन में प्राप्त करना चाहते थे। इस सूची में सबसे ऊपर था परिवर्तन लाना। सन 1960 में ग्रेजुएट होने के बाद एक मित्र के प्रोत्साहन से ओनेल ने फेडरल इंटर्नशिप का फॉर्म भरा। उनके अलावा करीब तीन लाख अन्य लोगों ने भी इस सरकारी नौकरी की परीक्षा दी। उनमें से तीन हज़ार लोगों का चयन इंटरव्यू के लिए हुआ और नौकरी के लिए केवल 300 लोग चुने गए। ओनेल उनमें से एक थे। उनकी शुरुआत वेटरनस में मेडिल मैनेजर पद से हुई। यहाँ उन्हें कंप्यूटर सीखने के लिए कहा गया। इस दौरान भी ओनेल अपनी सूचियाँ बनाते रहते, जैसे कुछ परियोजनाएँ अन्य परियोजनाएँ से अधिक सफल क्यों हैं, कौन से कॉन्ट्रैक्ट समय पर माल देते हैं और कौन से देर करते हैं वगैरह। हर साल उनका प्रमोशन होता रहा। जैसे जैसे वे ऊँचे पदों पर पहुँचने लगे, उनकी सूची बनाने की आदत भी प्रसिद्ध होने लगी। लोगों के बीच बातें होती रहती थी कि चाहे कोई भी समस्या आ जाए, ओनेल की सूची में उस समस्या को निपटाने के लिए एक बिंदु ज़रूर होगा। सन 1960 के मध्य में वॉशिंगटन डीसी में से ऐसी प्रतिभाओं की भारी मांग थी। रॉबर्ट मैकनमारा ने गणितज्ञों, सांख्यिकीय विशेषज्ञों और कंप्यूटर प्रोग्रामर्स के एक दल को नौकरी पर रखकर उनकी मदद से पेंटागन का पुनर्निर्माण किया। राष्ट्रपति जॉनसन भी ऐसे ही होशियार तकनीकी विशेषज्ञों को नौकरी पर रखना चाहते थे। अतः ओनेल को काम पर रखा गया। ओनेल के इस काम के आगे चलकर डीसी को सबसे बड़ी शक्तिशाली एजेंसी की शुरुआत की, जिसका नाम है office of management and budget. इसके एक दशक बाद 38 साल की उम्र में ही ओनेल को डिप्टी डायरेक्टर का पद दे दिया गया। वे रातों रात शहर के सबसे प्रभावशाली लोगों में गिने जाने लगे। यही वो समय था जब संगठनात्मक आदतों पर ओनेल का अध्ययन शुरू हुआ। उनकी पहली ज़िम्मेदारी थी स्वास्थ्य संबंधी योजनाओं पर सरकार के कुल खर्च का अध्ययन करने के लिए विश्लेषणात्मक रूपरेखा बनाना। जल्द ही उन्होंने पाया कि सरकार की स्वास्थ्य संबंधी योजनाएँ तार्किक नियमों और पृथकात्मियों को ध्यान में रखकर नहीं बनाई जाती। इसके विपरीत ये योजनाएँ विचित्र संस्थान प्रक्रियाओं के कारण बनाई जाती थी, जो एक लिहाज आदतों की तरह संचालित होती थी। सरकारी अधिकारी और नेता ठोस निर्णय लेने के बजाय ऐसे इशारों पर प्रतिक्रिया दे रहे थे, जिनकी क्रियाएँ पहले से तय थी और जिनमें से एक निश्चित इनाम मिलता था। यह इनाम था पदोन्नति या पुनः निर्वाचन। यह आदत का ऐसा फंदा था जिसकी गिरफ्त में हज़ार लोगों और सरकार के अरबों डॉलर फंसे हुए थे। उदाहरण के लिए, दूसरा विश्व युद्ध जिसकी समाप्ति के बाद कांग्रेस ने एक योजना के अंतर्गत सामुदायिक अस्पताल बनाने का निर्णय लिया, यह योजना 25 वर्ष गुजरने के बावजूद भी जारी थी। इसलिए जब भी स्वास्थ्य योजना के लिए धनराशि मंजूर होती, सरकार अधिकारी नए अस्पतालों की इमारत बनाने लग जाते, जबकि जिन कस्बों में ये अस्पताल बनाए जाते थे, वहाँ के लोगों को नए अस्पताल की ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन फिर भी इस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। वे तो बस एक नई इमारत बनाना चाहते थे, जिसके बारे में बात करके नेता अपने वोट बैंक बढ़ा सकें। ओनेल बताते हैं कि जब अस्पताल के लिए इमारत का निर्माण होता था तो छोटी छोटी चीज़ें तय करने में भी सरकारी कामगार महीनों की कीमती समय गंवा देते थे। वे इस तरह की मामूली चीज़ें तय करने में समय बर्बाद करते थे, जैसे पदों का रंग नीला होना चाहिए या पीला, मरीजों के कमरे में एक टीवी होना चाहिए या दो, नर्सों के बैठने के लिए बनाए जा रहे कमरे का डिज़ाइन कैसा होना चाहिए वगैरह। आमतौर पर।
इस बात का पता ही नहीं लगाया जाता था कि कस्बे में वाकई नए अस्पताल की ज़रूरत है या नहीं। सरकारी अधिकारियों को आदत हो गई थी कि स्वास्थ्य के मामले में किसी भी प्रकार की समस्या सामने आने पर उसके समाधान के रूप में एक नए अस्पताल की इमारत खड़ी कर दी जाए, ताकि चुनाव के समय नेता आसानी से वोट मांग सके। यह सब बिल्कुल अर्थहीन था, पर हर कोई बार बार यही सब किए जा रहा था। शोधकर्ताओं ने जिन कंपनियों या संगठनों का अध्ययन किया, वहाँ उन्हें संगठनात्मक आदतें नजर आई। संगठनात्मक आदतें के अध्ययन में पूरा जीवन लगाने वाले जेफरी हॉगसन लिखते हैं, आदतें तो लोगों में होती हैं, पर संगठनों और संस्थाओं में ROUTINE होते हैं। वास्तव में ROUTINE आदतों का संगठनात्मक रूप होते हैं। ओनेल के अनुसार ऐसी आदतें हानिकारक होती हैं। वे कहते हैं, हमारे निर्णय ऐसी प्रक्रियाओं पर निर्भर थे जिनके पीछे कोई तार्किक विचार नहीं होता था। लेकिन कुछ एजेंसियां ऐसी भी थी जहां परिवर्तन की लहर आने लगी थी और उन्हें संगठनात्मक आदतों से लाभ हो रहा था। जैसे नासा के कुछ विभाग परिवर्तन लाने के लिए जानबूझकर ऐसे संगठनात्मक ROUTINE स्थापित कर रहे थे जिनसे उनके इंजीनियर जोखिम उठाने के लिए प्रोत्साहित हों। नासा में कोई किसी चीज़ में असफल भी हो जाए तब भी तालियां बजाकर उसका मनोबल बढ़ाने का चलन था। जैसे अगर अंतरिक्ष में छोड़ा गया इंसान रहित रॉकेट कुछ ऊंचाई पर जाकर धमाके के साथ ध्वस्त हो जाए, तब भी उस रॉकेट के निर्माण में शामिल कर्मचारियों के लिए यह कहकर तालियां बजाई जाती कि भले ही वे असफल हो गए हों, पर उन्होंने अपनी ओर से पूरी कोशिश की थी। धीरे धीरे यह एक संगठनात्मक आदत बन गई थी। इसी तरह 1970 में अस्तित्व में आई ईपीए यानी एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, पर्यावरण सुरक्षा एजेंसी के उदाहरण लें। इस एजेंसी के पहले प्रबंधक विलियम रैकेशलो ने ऐसी संगठनात्मक आदतें विकसित की जिसके अनुसार उनके अधिकारी नियम लागू करने का काम आक्रामक ढंग से कर सकें। वकीलों को मुकदमा दायर करने या किसी नियम को लागू करने हेतु अनुमति के लिए एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता था। उनका लक्ष्य था नियमों को लागू करने की अनुमति फौरन प्राप्त करना। बात साफ थी, ईपीए में आक्रामक रूप से काम करने पर इनाम मिलता था। सन 1977 में ओनेल ने नौकरी छुड़ाने छोड़ने का निर्णय लिया। वे सप्ताह के सातों दिन रोजाना पंद्रह घंटे काम करते थे।
इसके कारण वे अपनी पत्नी और चार बच्चों को समय नहीं दे पा रहे थे। इस्तीफा देने के बाद ओनेल को इंटरनेशनल पेपर्स में एक नई नौकरी मिल गई। यह लुगदी और कागज़ बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी थी। आगे चलकर ओनेल इस कंपनी के अध्यक्ष बने। तब तक ओनेल के कुछ पुराने मित्र जो उनके साथ सरकारी अधिकारी रह चुके थे, एल्कोआ कंपनी के बोर्ड के सदस्य बन चुके थे। इसलिए जब एल्कोआ के लिए नया सीईओ चुनने का मौका आया तो उन्होंने सबसे पहले ओनेल का नाम लिया। इस प्रकार ओनेल ने वह मशहूर सूची बनाई जिसमें सीईओ के पद स्वीकार करने पर उनकी मुख्य प्राथमिकता का उल्लेख था। उस समय एल्कोआ की स्थिति ठीक नहीं थी। समीक्षकों का कहना था कि एल्कोआ के कर्मचारियों में फुर्ती और चतुरता की कमी है और उनके द्वारा बताए उत्पादों और गुणवत्ता बहुत ही खराब है। इसके बावजूद ओनेल की सूची में उत्पादों की गुणवत्ता अथवा कर्मचारियों की कार्यक्षमता के शीर्ष स्थान नहीं मिला था। एल्कोआ एक बहुत बड़ी और पुरानी कंपनी थी। ऐसे कंपनियों या संगठनों में परिवर्तन लाना आसान नहीं होता। केवल कुछ सुझाव देने से कर्मचारियों की कार्यक्षमता नहीं बढ़ाई जा सकती। ओनेल से पहले एल्कोआ के जो सीईओ थे, उन्होंने जब नए सुधारों को लागू करने के आदेश दिए तो कंपनी के पंद्रह हज़ार कर्मचारी हड़ताल पर चले गए थे। यह हड़ताल इतनी घातक मोड़ पर पहुँच चुकी थी कि कर्मचारी पार्किंग लॉट के मैनेजर के पुतले बनाकर जलाने लगे थे। उस समय एल्कोआ में काम करने वाले एक व्यक्ति ने बताया, एल्कोआ के कर्मचारी खुश नहीं थे। ये संगठन मेंसन परिवार जैसा हो गया था, बस फर्क ये था कि यहाँ धातुएँ पिघलाने का काम होता था। ओनेल समझ गए कि उनके सबसे पहले प्राथमिकता ऐसी होनी चाहिए जो यूनियन और अधिकारियों की सबसे बड़ी मंजूर हो। यह बहुत महत्वपूर्ण था। वे कुछ ऐसा चाहते थे जिससे सभी लोग एक साथ आ सकें, कुछ ऐसा जिससे लोगों को काम करने और संवाद करने के तरीके में परिवर्तन लाया जा सके। वे बताते हैं कि मैं मूलभूत ज़रूरतों को ओर मुड़ गया। हर बार कोई चाहता था कि उसका काम ऐसा हो जहाँ कोई खतरा ना हो और पूरी तरीके से सुरक्षित रहे। आदर्श स्थिति यह होती है कि कोई कर्मचारी काम पर आते समय जितनी अच्छी स्थिति में हो, काम से लौटते समय भी उन्हीं अच्छी स्थिति में होना चाहिए। लोगों के दिमाग में यह विचार नहीं होना चाहिए कि यहाँ उनकी जान को खतरा है। उन्हें ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अपने परिवार का पेट भरने के लिए मुझे रोज़ाना अपनी ज़िंदगी दांव पर लगानी पड़ती है। इसलिए मैंने अपना ध्यान कर्मचारी की सुरक्षा की ओर लगाया। ओनेल ने अपनी सूची के शीर्ष पर सुरक्षा लिखा और एक साहसपूर्ण उद्देश्य के साथ काम में जुट गए। यह उद्देश्य था अकस्मात दुर्घटनाओं की संख्या शून्य तक पहुंचाना, न केवल कारखानों में बल्कि हर विभाग में शून्य दुर्घटनाएँ। उन्होंने स्वयं से वादा किया कि वे इस उद्देश्य को पूरा करके रहेंगे, भले ही इसके लिए उन्हें कोई भी कीमत चुकानी पड़े। आखिरकार ओनेल एल्कोआ के सीईओ के पद को स्वीकारने में राजी हो गए। सीईओ का पद स्वीकारने के कुछ महीनों बाद ओनेल टेनेसी राज्य में स्थित एक कारखाने में गए, जहाँ धातुओं को पिघलाने का काम किया जाता था। ओनेल के वहाँ, ओनेल ने वहाँ के कर्मचारियों से कहा कि वे उनसे मिलकर बहुत खुश हैं। हालाँकि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था। वॉल स्ट्रीट में एल्कोआ के सीईओ को लेकर अभी भी खलबली मची हुई थी। यूनियनें भी चिंताग्रस्त थी। ऊपर से एल्कोआ के कुछ उपाध्याय इस बात से नाराज़ थे कि सीईओ के पद के लिए उनके नाम पर विचार ही नहीं किया गया। वहीं ओनेल का सारा ध्यान केवल कर्मचारियों की सुरक्षा पर था। अमेरिका में एल्कोआ के कई कारखाने थे। ओनेल ने एक एक करके सभी कारखानों को दौरा किया। इसके बाद वे इकतीस देशों में फैली एल्कोआ की सभी शाखाओं को भी दौरा करने वाले थे। ऐसे ही एक दौरे पर उन्हें एक कारखाने के कर्मचारियों से कहा, मैं आपसे किसी भी मसले पर समझौता करने को तैयार हूँ, लेकिन एक मसला ऐसा है जिसमें कोई समझौता नहीं हो सकता, और वह है आपकी सुरक्षा। मैं चाहता हूँ कि आपको कभी यह कहने की नौबत न आए कि कंपनी की ओर से आपकी सुरक्षा में कोई कमी रह गई। अगर आप इस मसले पर मुझसे उलझेंगे तो मैं आपको बता दूँ कि आप मुझसे जीत नहीं पाएँगे। ओनेल के इस प्रस्ताव को खासियत यह थी कि कोई भी कर्मचारी अपनी सुरक्षा के विरोध में कुछ नहीं करना चाहता था। कई वर्षों में कर्मचारियों की यूनियनें सुरक्षा के कड़े नियमों के लिए संघर्ष कर रही थी। मैनेजर भी इस विषय का विरोध नहीं चाहते थे, क्योंकि सुरक्षा कम होने से दुर्घटना का डर था। दुर्घटनाओं से कंपनी की कार्यक्षमता कम होती है और कर्मचारियों का आत्मविश्वास कमज़ोर पड़ जाता है। अधिकतर लोग यह समझ ही नहीं पाए कि ओनेल की शून्य दुर्घटना योजना दरअसल एल्कोआ के अब तक के इतिहास में कंपनी के पुनर्निर्माण की सबसे उग्र योजना थी। एल्कोआ के कर्मचारियों की सुरक्षित रखने के लिए यहाँ होने वाली दुर्घटनाओं के पीछे का मूल कारण ढूंढना जरूरी था। इस कारण को जानने के लिए उत्पादन प्रक्रिया का अध्ययन कर उसमें होने वाली गलतियाँ पहचानने की आवश्यकता थी और इसके लिए ऐसे लोगों को बुलाना की ज़रूरत था जो कारखानों की उत्पादन प्रक्रिया के विशेषज्ञ हों।
इन विशेषज्ञों ने कर्मचारियों को क्वालिटी कंट्रोल की जानकारी दी, साथ ही उन्हें सबसे सही और कारगर तरीके भी सिखाए गए ताकि काम आसानी से पूरा हो, क्योंकि सही तरीका ही सुरक्षित तरीका होता है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो एल्कोआ को अपने कर्मचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए संसार के सबसे बेहतरीन और सुगठित एल्यूमीनियम कंपनी बनना था। ओनेल के कर्मचारी सुरक्षा योजना आदत के फंदे को ध्यान में रखकर बनाई गई थी। उन्होंने एक सरल इशारा चुना, कर्मचारियों के साथ होने वाली दुर्घटना। उन्होंने एक ऑटोमेटिक ROUTINE स्थापित किया। दुर्घटना की स्थिति में इस यूनिट के प्रमुख की यह ज़िम्मेदारी थी कि वे 24 घंटे के अंदर ओनेल को घटना की जानकारी दे और साथ ही ऐसी योजना भी बनाए जिससे भविष्य में दोबारा ऐसी दुर्घटना ना हो। इसका एक इनाम भी था, केवल उन्हीं लोगों को पदोन्नति मिलेगी जो इस योजना को अपनाएँगे। यूनिट के प्रमुख हमेशा बेहद व्यस्त रहते थे। ओनेल को 24 घंटे के अंदर दुर्घटना की सूचना देने के लिए यह ज़रूरी था कि दुर्घटना होते ही वह अपने उप प्रमुख से उसकी जानकारी मिल जाए। इसके लिए उप प्रमुखों को निरंतर फ्लोर मैनेजर के संपर्क में रहना पड़ता था। इसके लिए यह ज़रूरी था कि काम में किसी भी प्रकार की समस्या नज़र आते ही कर्मचारी इस बारे में चेतावनी जारी कर दें। इसके साथ ही उन्हें सुझाव की एक सूची भी रखनी पड़ती थी ताकि कोई उप प्रमुख जब भी इस योजना पर कुछ पूछना चाहे तो उनके पास पहले से अनेकों सुझाव हों ताकि नई संभावनाओं के लिए रास्ता खुल सके। यह सब सुचारू रूप से संभव है, जिसके लिए हर यूनिट को संवाद की एक नई व्यवस्था बनानी पड़ी, जिसके ज़रिए छोटे से छोटा कर्मचारी भी अपने सुझाव या कोई तकरीब बड़े से बड़े अधिकारी तक जल्द ही जल्द पहुँचा सकता था। ओनेल की सुरक्षा योजना को लागू करने के लिए कंपनी के अधिकारियों ने अलग अलग पदानुक्रमी यानी उनकी श्रेणी के लगभग पूरी तरीके से परिवर्तित करना पड़ा। इस तरह ओनेल नई कॉरपोरेट आदतें विकसित कर रहे थे। एल्कोआ की सुरक्षा संबंधी आदतें परिवर्तित होने पर कंपनी के दूसरे पहलुओं में भी आश्चर्यजनक गति से बदलाव होने लगे। कर्मचारी यूनियन कई वर्षों से हर कर्मचारी की व्यक्तिगत कार्यक्षमता को आकलन जैसे नियमों का विरोध कर रही थी, लेकिन अब इस पहलू पर अचानक हर कोई ध्यान देने लगा, क्योंकि उत्पादन प्रक्रिया में समस्या कहाँ पैदा हो रही है और कहाँ दुर्घटना होने की आशंका है, यह जानने के लिए हर कर्मचारी की कार्यक्षमता का आकलन आवश्यक था। इसी प्रकार किसी प्रोडक्शन लाइन की गति ज़रूरत से ज़्यादा तेज लगने पर कर्मचारी उस प्रोडक्शन लाइन को बंद करने का निर्णय अब स्वयं ले सकते थे, जबकि मैनेजरों ने लंबे समय तक इस नीति का विरोध किया था। लेकिन दुर्घटना टालने का सबसे अच्छा तरीका भी यह था, इसलिए अब वे स्वयं इस नीति को लागू कर रहे थे। इन सब चीज़ों के कारण देखते ही देखते कंपनी में इतना परिवर्तन आ गया कि कुछ कर्मचारियों के व्यक्तिगत जीवन में भी सुरक्षा संबंधी आदतों के प्रभाव दिखने लगे। एल्कोआ के तत्कालीन सुरक्षा संचालक जेफ शौकी अपना अनुभव बताते हैं, दो तीन वर्ष पहले की बात है, मैं अपने ऑफिस में था और मेरी नज़र यूं ही खिड़की के बाहर गई। नाइन्थ स्ट्रीट के पुल पर दो लोग काम कर रहे थे, लेकिन उनमें से कोई भी अपना काम सुरक्षित ढंग से नहीं कर रहा था। वहाँ दो लोग थे, जिनमें से एक पुल की रेलिंग पर खड़ा तो कोई सुरक्षा कवच पहने था, ना ही उनसे पास केबल, रस्सी आदि नज़र आ रहे थे। हालांकि उन दोनों को जेफ शौकी या एल्कोआ से कोई संबंध नहीं था, क्योंकि वे किसी अन्य कंपनी के कर्मचारी थे। लेकिन वह सब देखकर जेफ शौकी फौरन अपनी कुर्सी से उठे, सीढ़ियों के पास मंजिल नीचे उतरे और उन लोगों के पास जा पहुंचे। जरा सुनो, तुम लोग इतने असुरक्षित ढंग से क्यों काम कर रहे हो? तुम्हें सुरक्षा कवच का उपयोग करना चाहिए। जेफ की यह सलाह सुनकर उनमें से एक ने बताया कि उनका सुपरवाइज़र सुरक्षा उपकरण लाना ही भूल गया है। फिर क्या था, जेफ ने वहां के स्थानीय व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य प्रशासन कार्यालय में तुरंत उस सुपरवाइज़र की शिकायत कर दी। एक अन्य अधिकारी ने बताया कि एक दिन उसके घर के करीब रास्ता खोदने का काम चल रहा था, लेकिन उसने देखा कि उन कर्मचारियों के पास ट्रेंच बॉक्स नहीं था। यह देखकर वह अधिकारी उनके पास गया और उन्हें सही ढंग से काम करने का महत्व बताने लगा। ट्रेंच बॉक्स वह होता है जो कर्मचारियों को चोट लगने से बचने वाले एक उपकरण जो ढाल की तरह काम करता है। जबकि वह सप्ताह को आखिरी समय था और अधिकारी अपने बच्चों के साथ कार में थे, पर जब उसने यह दृश्य देखा तो उससे रहा नहीं गया और वह उन लोगों को सुरक्षा का महत्व समझाने लगा। उसका यह प्रतिक्रिया सामान्य बात नहीं थी, क्योंकि छुट्टी के दिन भला कौन अपने बच्चों के साथ समय बिताने के बजाय दूसरों को समझ देने निकलता है। लेकिन इस घटना से यह स्पष्ट था कि एल्कोआ के कर्मचारियों को अब सुरक्षा का ध्यान रखने के लिए सोचना नहीं पड़ता। अब वह उनसे स्वतः ही हो रहा था।
ओनेल ने कभी भी यह दावा नहीं किया था कि कर्मचारियों की सुरक्षा पर ध्यान देने से एल्कोआ को मुनाफा बढ़ जाएगा, लेकिन उनके द्वारा बताए गए ROUTINE जब पूरे संगठन में फैल गए तो उत्पादन का खर्च कम हो गया, उत्पाद की गुणवत्ता बढ़ी और कंपनियों की कार्यक्षमता आसमान छूने लगी। अगर पिघली गई धातुएँ उड़ेलते समय मजदूरों की चोट लगती तो धातु उड़ेलने की पूरी प्रणाली को पुनर्रचना कर दी जाती थी। इससे दुर्घटनाओं में कमी आने लगी और पैसों की भी बचत हुई, क्योंकि दुर्घटनाओं के दौरान जो कच्चा माल गिरकर बर्बाद हो जाता था वह बंद हो गया। अगर मशीन बार बार बंद पड़ती थी तो नई मशीन लगा दी जाती थी। इससे मशीन के किसी टूटे हिस्से से मजदूरों को चोट लगने की घटनाएँ में कमी आ गई थी। एल्कोआ ने पाया कि मशीनों में खराबी के कारण एल्यूमीनियम की गुणवत्ता में भी सुधार आया। इस विषय का अध्ययन करने वाले शोधकर्ताओं को अलग अलग मौकों पर अलग अलग के व्यक्तिगत जीवन में भी इस प्रकार की कार्यशीलता के उदाहरण मिले हैं। उदाहरण के तौर पर ऐसे शोध कार्य जिनमें तयशुदा दैनिक क्रियाओं पर व्यायाम के असर का अध्ययन किया गया। जब लोग आदतन व्यायाम करने लगते हैं तो चाहे वह सप्ताह में केवल एक ही बार क्यों ना हो, तो उनके जीवन में ऐसे पहलुओं में भी परिवर्तन होने लगता है जिनका व्यायाम से कोई संबंध नहीं है। कई बार यह परिवर्तन अनजाने में हो जाता है। आमतौर पर आदतन व्यायाम करने वाले लोग पौष्टिक भोजन करते हैं और उनकी कार्य क्षमता भी बढ़ जाती है। वे धूम्रपान वगैरह करना छोड़ देते हैं अगर वह पहले से करते थे तो, और अगर जो लोग करते भी हैं तो वह बहुत कम हो जाता है। इसके साथ ही वे अपने मित्रों एवं परिवार के साथ भी सब्र में पेश आते हैं। वे अपने क्रेडिट कार्ड का उपयोग भी कम करते हैं और अपेक्षाकृत कम चिंता करते हैं। इसका कारण पूरी तरह से साफ नहीं है, पर अनेक लोगों के लिए व्यायाम एक ऐसी आदत है जिससे उनके में उनके जीवन के सभी पहलुओं में परिवर्तन आया है। यूनिवर्सिटी ऑफ रोड आइलैंड के एक शोधकर्ता जेसन परोयचक कहते हैं, व्यायाम परिभावी होता है। व्यायाम में कुछ ऐसा होता है जिससे अन्य अच्छी आदतों का अपनाना आसान हो जाता है। इस दिशा में हुए अनेक शोधों से पता चला है कि जिन परिवार के एक साथ भोजन करने की आदत होती है, उन परिवार के बच्चों में गृह कार्य, स्कूल से दिया जाने वाला होमवर्क पूरा करने और अच्छे अंक प्राप्त करने की जैसे गुणों के अलावा बेहतर भावनात्मक नियंत्रण और ज़्यादा आत्मविश्वास भी हो जाता है। रोज़ाना अपना बिस्तर ठीक करने की आदत बेहतर कार्य क्षमता, भलाई की भावना और बजट का पालन करने जैसे गुणों से जैसे जुड़ी होती है।
ऐसा नहीं है कि एक साथ भोजन करने अथवा बिस्तर ठीक करने भर से पढ़ाई में अच्छे नंबर मिल जाते हैं या खर्चीला स्वभाव नियंत्रण में आ जाता है। इसके पीछे क्या कारण है, यह तो स्पष्ट नहीं है, पर शुरुआती दौर के ये परिवर्तन प्रतिक्रियाओं की एक श्रृंखला को जन्म देते हैं, जिससे अन्य अच्छी आदतों को अपनाना आसान हो जाता है। अगर आप अपनी मूल आदत को परिवर्तित करने को विकसित करने पर ध्यान लगाते हैं तो इसका व्यापक प्रभाव पड़ता है। लेकिन मूल आदतों को पहचानना मुश्किल काम है। मूल आदतों को पता लगाने के लिए यह ज़रूरी है कि आप सही दिशा की ओर देखें। मूल आदतों का पता लगाने का अर्थ है कुछ विशिष्ट गुणों का पता लगाना। अकादमिक परिभाषा के अनुसार मूल आदत का अर्थ है छोटी छोटी जीत। इनसे अन्य आदतों को खिलने और खुलने का मौका मिलता है। मूल आदतें ढांचों का निर्माण करती हैं, जिनके कारण ऐसी वातावरण बन जाता है जिसमें परिवर्तन की लहर पैदा हो सकती है। लेकिन ओनेल और उनके जैसे अनेकों लोगों ने पाया है कि नियमों को समझना और उन्हें जीवन में उतारना दो अलग अलग चीज़ हैं। इसके लिए इंसान में प्रतिभा होनी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। माइकल फेल्प्स बीजिंग के ओलंपिक विलेज में रहते थे। तेरह अगस्त 2008 का उनका दिन सुबह साढ़े के अलार्म से शुरू होता था। वे बिस्तर से उठे और रोज़ की तरह अपनी नित्य क्रियाओं में लग गए। उन्होंने कपड़े पहने और टहलते हुए नाश्ता करने जा पहुँचे। उन्होंने इसी सप्ताह तीन स्वर्ण पदक जीते थे और अब उनके पास कुल मिलाकर नौ स्वर्ण पदक थे। आज उनकी दो रेस होने वाली थी। वे सात बजे कैफेटेरिया में पहुँच गए। उन्होंने नाश्ते में अंडे, ओटमील और चार एनर्जी ड्रिंक्स लिए। आमतौर पर रेस के दिन यह नाश्ता नहीं करते थे। इस तरह अगले 16 घंटे में वे कुल 6000 कैलोरीज ग्रहण करने वाले थे। अब उनके साथ क्या हुआ, यह हम अगली वीडियो में देखेंगे।